प्रधानमंत्री narendra modi ने एक बार फिर से विपक्ष पर हमला बोला है। पीएम वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए पश्चिम बंगाल के हावड़ा में हो रहे bjp के पंचायती राज परिषद कार्यक्रम में कार्यक्रम में जुड़े हैं। इस दौरान प्रधानमंत्री ने कहा कि हमने संसद में विपक्ष के अविश्वास प्रस्ताव को हराया और पूरे देश में नकारात्मक फैलाने वाले को करारा जवाब दिया। विपक्ष के सदस्य संसद बीच में छोड़कर चले गए। सच तो ये है कि वो अविश्वास प्रस्ताव पर वोटिंग से डर रहे थे।
ये विपक्ष के लोग चर्चा में लोकतंत्र का दायित्व होता है, जब आप बोलते हैं तो दूसरे को सुनना चाहिए, लेकिन बीच में से ही भाग गए, सदन छोड़ करके चले गए। बहानेबाजी कुछ भी करी हो, लेकिन सच्चाई ये थी कि वो अविश्वास प्रस्ताव पर वोटिंग से डर गए थे। वो लोग नहीं चाहते थे कि वोटिंग हो, क्योंकि वोटिंग होती तो ये घमंडिया गठबंधन की पोल खुल जाती। कौन किसके साथ है ये दूध का दूध और पानी का पानी हो जाता, और इसलिए बचने के लिए ये भाग गए।